देश में एक मैस से अठारा से चवालिस साल के लोगों का करोना वैक्सिनेशन सुरू हो गया है उत्तरप्रदेश में सर्फ साथ जिलो में वैक्सिनेशन सुरू किया गया है मुक्ख्यमंत्रियों की आदितिनाद ने बताए कि जिन जिलों में positivity rate जादा है उनमे vaccination शुरू किया गया है मुक्ख्यमंत्रियों की आदितिनाद ने कहा कि प्रदेस में 1 मईस से 18 साल से अधिक उम्र के लोगों का vaccination का कारे शूरू किया गया है पहले चरण में 7 जनपदों को लिया है जिन में पॉस्टिविटी रेट और सक्रिय मामले अधिक है इन 7 जनपदों में 18 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों के लिए अलग से 85 केंदर बनाए है मुख्यमंट्रियोगी आधितिनाथ ने बताए कि 1 मई से 45 साल से जादा उम्र के लोगों का 2500 केंदरों पर वैक्सिनेशन शुरू हुआ है CM योगी आधितिनाथ ने कहा कि राज्य में 18 वर्ष से जादा उम्र के लोगों के लिए भी वैक्सिन उपलब्द हो गई है मुख्यमंट्रियोगी आधितिनाथ ने कहा कि हमने सीधे कंपनियों से वैक्सिन खरीदी है प्रदेश में हम 5 करोड वैक्सिन का ग्लोबल टेंडर भी प्रारंब कर चुके हैं अगले 5 दिनों में इन 7 जिलों में 85 केंदरों पर वैक्सिनेशन होगा इसके बाद दूसरे जिलों में भी सभी लोगों को वैक्सिन दी जाएगी मुख्यमंट्रियोगी आधितिनाथ ने कहा कि प्रदेश शरकार ने 18 से 44 साल के लोगों को फ्री वैक्सिन देने का फैसला किया है 45 साल से जादा उम्रिके लोगों को केंदर से फ्री वैक्सीन मिल रही है जिससे प्रदेश के सभी लोगों का कोवीड का वैक्सीनेशन किया जा सके इस संबंध में मुख्य मंत्रियोगी आदितिनात ने कहा आदिनी प्रदान मंत्री जी की पेड़ना और उनके उनकमपा से बैश्विक हमारी करोना को पूरी तरह समाप्त करने योग देशे से 18 प्लस वो भी वैक्सीनेशन का कारिक्रम आज प्रारम हुआ है उत्तर प्रदेश में 45 प्लस के लिए 2500 केंद्र आज वैक्सीनेशन के इस तीसे चर्ण में प्रारम हुए है जहां वैक्सीनेशन का कारिक्रम सफ़ता पुर्वक प्रारम हो चुका है और प्रदेश में हम लोगों ने आज से 18 प्लस से जुड़े हुए लोगों के वैक्सीनेशन के कारिक्रम को भी प्रारम कर दिया है पहले चर्ण में हम लोग जोकी नया सॉप्टिवेर इसके लिए बनाया गया है और नये सॉप्टिवेर के लिए उसके ट्रायल के साथ ही 18 प्लस के जिन यूथ को आज वैक्सीन देना है इसमें हम लोगों ने उन साथ जन्पदों को लिया है जहां पे पॉजिटिवीटी रेट और एक्टिव केस सरवाधिक है लखनो, प्रियागराज, वारणासी, गोरकपूर, बरेली, कानपूर और मेरट इन साथ जन्पदों में आज हम लोग 85 केंदर 18 प्लस के लिए अलग से बनाए हुए है अगले पांस दिन तक इन साथ केंदरों में हम लोग वैक्सिनेशन का करेंगे इन साथ जन्पदों में 85 सेंटर पर 18 प्लस से जुड़ेवे लोगों को भी हम वैक्सीन देंगे इसके बाद प्रते एक जन्पद में 45 प्लस को भी और 18 प्लस को भी 18 से 44 के बीच के सभी नागरिकों को मुप्त में वैक्सीन देने की विवस्ता राज्यसरकार ने बनाई है और 45 वर्स से उपर वालों को सभी नागरिकों को भारत सरकार मुप्त में वैक्सीन उपलब्ध करा रही है यह सभी केंद्र हम लोग राज्य केंदर प्रारंब करेंगे आज 45 प्लस से उपर वालों के लिए 2500 केंद्रों में वैक्सिनेशन की तीस्चे चंड का कारिक्रम प्रारंब हुआ है और 18 प्लस के लिए हम लोगों ने आज 7 जनपतों के 85 केंद्रों में वैक्सिनेशन का कारिक्रम प्रारम किया है ये सभी वैक्सिनेशन के कारिक्रम निशुलक है और प्रते एक नाकरी को बिना भेदवाओ के वैक्सिन उपलब्द कराये जा रहा है ये करोना से बचाओ के लिए एक बहुत महत्तुकुन हत्यार है मेरी अपील है पुरे प्रदेश वासियों से कि केंद्र और प्रदेश सरकार हर संभो प्रियास कर रही है ये महामारी है और महामारी में बचाओ ही सरवत्तम उपाई हो सकता है अनामस्य गुरूप से कोई घर के बाहर न निकले हाई रिस्क काटेगरी से जुड़े वे जो पांच ऐसे गुरूप है साड़ साल से उपर दस वर्स से छोटी उम्र के गर्वती महलाएं कम्यूमिनिटी के लोग या एक एक सेथिक बीमारियों से गर्शित लोग वे तो कता ही घर के बाहर न निकले घर के अंदर भी मास्क का इस्तमाल जरूर करें सभी व्यापारियों से या जितने भी हमारे करोना वारियर्स हैं करमचारी हैं स्वास्तिकर्मियों उन से भी वरावर यह कहा जा रहा है उनको प्लब्द भी कराया गया है वे मास्क और गलब्स का इस्तमाल जरूर करें, सेनिटाइजर अपने साथ में रखें निगरानी समितियों को भी हम लोगों ने ग्राम पंचायतों में, मोहलों में भी इस सभी परकार के मामलों में निगरानी रखने के लिए बराबर जन्पत के इंटिक्रेटिट कोबिट कंट्रोल सेंटर में समबाद बना करके समय समय पे जानकारी देने के लिए एक ब्योस्ता बनाई हुई है टेस्टिंग की संख्या, कॉंटेक्ट ट्रेसिंग को बढ़ाने और उसके बाद 100% टेस्टिंग की तरफ जा रहे हैं इस समय प्रदेस में हम लोग प्रती दिन सबादो लाग से ज़्यादा टेस्ट कर रहे हैं लेकिन ये महामारी है, संसाधन इसमें सीमित पढ़ रहे हैं धैरे के साथ बचाओ करते वे, वैक्सीन के लिए जिन लोगों को केंदरों में बलाये जाए मेरी अपील होगी, वे लोग ही केंदर में आएंगे दूसरा हम लोगों ने इस बारे में प्यवस्ता की है कि जिरो वेस्टेज हो वेस्टेज के उसकोम नियूंतम स्तर पर लाने में सफल हुए हैं लेकिन जिरो वेस्टेज के साथ इसमें वेटिंग एरिया, कोविट प्रोटोकल का पालन करते हुए आपजर्वेशन एरिया, वैक्सीन लगने के बाद प्रते एक व्यक्ति के लिए इस प्रकार का स्पेस दिया जा रहा है और हमारा प्रयास है कि हर व्यक्ति को हम वैक्सीन दे सकें लेकिन हमें करोना के इस संक्रमन को भी रोकना, इसकी चेन को हर अस्तर पर ब्रेक करना है इसमें जनता का बहुत बड़ा युगदान हो सकता है केंदर और प्रते सरकार अपने स्तर पर हर संभव प्रयास कर रही है और मेरी अपील होगी सबसे कि जो लोग वैक्सीन ले भी लिये हैं दोनों डोज ले रहे हैं ये बचाओ का सर्वत्तम उपाए है अगर उनमें कहीं इंफेक्सन आया भी तो माइल्ड रहा है उन्होंने रिकबरी जल्दी कर दी है जिन्होंने एक डोज भी लिया है तो भी अगर इंफेक्सन आया है तो रिकबरी में मदद मिली है लेकिन वैक्सीन लेने के बाद भी हमें मास्क का और दो गच की दूरी का पालन करना होगा इसमें हर व्यक्ति के सयोग से टीम वर्क इसमें काम करेगी तो सभलता प्राप्त होगी और करोना के खलाब देश की लड़ाई में हम सब विजय होंगे उस सामुएक्ता का टीम वर्क का परिचे सभी लोग दे रहे हैं जनता जनारदन भी दे रही है हमारे हेल्थ वर्कर दे रहे हैं चिकितसक, करोना वारियर्स स्वेम सिवी संगठन विभेन प्रकार के सामाचिक संगठन वे सभी लोग दे रहे हैं और मेरी अपील होगी कि सभी लोग मिलकर के करोना के खलाब देश की लड़ाई में विजयी बनने की उरक्रसर हों वैक्सिनेशन के आज के इस कारिक्रम को 18 प्लस के लिए भी प्रारंब करने के लिए आधने प्रधान मंत्री जी के प्रतियाभार विक्त करते हैं सुदेशी वैक्सिन उपलब्ध करवाने के लिए देश के वैज्ञानिकों का अविननदन करते हैं और मैं धन्यवाद हूंगा कि आज हमें वैक्सिन प्राप्त हुआ है जिन संस्ताओं ने हमें वैक्सिन हमने यद्देपी एक करोड का ओडर किया था हमें वैक्सिन प्रारंब यहां पे 18 प्लस के लिए भी उपलब्ध हो चुका है हम लोगोंने सीधे कमपनियों से खरीदा है बाकी पांच करोड का हम लोग ग्लोबल टेंडर भी प्रदेश के अंदर प्रारंब कर चुके हैं और मेरा विस्वास होगा कि हम लोग बहुत अच्छे तंग से तेजी के साथ इस वैक्सिन के कारिक्रम को आगे बढ़ाने में सफल होंगे हर नागरिको सुरक्षा कबच वैक्सिनेशन के माद्यम से देंगे ही साथ साथ इस लड़ाई को मस्बूती के साथ देश के साथ कंधे से कंधा मिला करके उत्तरप्रदेश का प्रतेग नागरिक देगा वैक्सिनेशन के कारिक्रम के लिए जिन लोगों ने आज वैक्सीन लिया है, उन सब को मैं अपने राजसरकार की तरफ से बढ़ाई देता हूँ, उनके सुपकामनाई उनके प्रतिब्यक्त करता हूँ, करोना वारियर्स और हमारे स्वास्तेकर में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, सभी लोग उनका सम्मान करें और उनको हर परकार का संबल दें, दूसरा बहुत सारे लोग ऐसे हैं, जिन लोगों ने अपने नजदी की लोगों को खोया है, पूरी उसमें, यह माहमारी है, उनके प्रतिय हमारी संबेदना है, और राज्यसरकार और केंदर सरकार मिलकर के, अधिक से दिक संसाधन जुट प्रताने का प्रियास कर रही है, सभी लोगों का सहयोग इस पूरी अविहान में हमें चाहिए, और हम मजबूती से कह सकते हैं कि हर एक को सुरकसार प्रतान करने का हम हर सक प्रियास करना है, धन्यवाज़ूदू